नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ आज के हमारे इस खास प्रोग्राम में। दर्शकों, आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे सप्तम भाव पर, जहाँ से jiwansathi के बारे में विचार किया जाता है। दाम्पत्य जीवन का विचार करते समय किन-किन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि यह हमारे जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है। यहीं से पता लगता है कि हमारा jiwansathi व हमारा दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, दाम्पत्य सुख कितना मिलेगा, हमारा jiwansathi किस स्वभाव का होगा, सौम्य होगा, क्रूर होगा, सुंदर होगा या कुरूप होगा, बुद्धिमान होगा या मंद बुद्धि होगा, जॉब करने वाला होगा या बिजनेस करने वाला होगा, आदि इत्यादि। दोस्तों, यदि jiwansathi मन व गुण के अनुकूल मिल जाए तो विवाह के बाद जीवन की रूपरेखा ही बदल जाती है। वहीं अगर jiwansathi अपने अनुकूल ना मिले तो जिंदगी नर्क के समान हो जाती है। हर दिन कलह, कलेश व परेशानियों में गुजरता है। इसीलिए किसी विद्वान ने कहा है, कुग्राम वासा कुलहीन सेवा कुभोजनम क्रोध मुखिश्च भार्या पुत्रश्च मूर्खो विधवश्च कन्या बिना अग्निना प्रदहन्ति कायम। दोस्तों, यह छह प्रकार के दुखों में से एक दुख है जो बिना अग्नि के मनुष्य को जलाता है। इसलिए दाम्पत्य जीवन के बारे में विचार करते समय बहुत ही बारीकी से विचार करना चाहिए, क्योंकि छोटी सी भूल बड़ी परेशानी का कारण बन सकती है। तो आइए चर्चा करते हैं सप्तम भाव पर कि किस प्रकार के योग बनते हैं तो jiwansathi अच्छा मिलता है, मन के अनुकूल मिलता है, सुयोग्य मिलता है, और किस प्रकार के योग बनते हैं तो jiwansathi कुयोग्य व मन के अनुकूल नहीं मिलता है, कलेश करने वाला होता है, गलत संगति करने वाला होता है, झगड़ालू होता है, शराबी होता है, जुआ खेलने वाला होता है। तो सबसे पहले नंबर पर यदि आपके सप्तम भाव में सौम्य राशि स्थित है, जैसे वृषभ राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, वृश्चिक राशि, मकर राशि और मीन राशि, तो यह एक अच्छी बात है, आपका लाइफ पार्टनर सौम्य स्वभाव का होगा। दूसरे नंबर पर यदि सप्तम भाव पर शुभ ग्रह की राशि स्थित हो तो यह भी अच्छा है, जैसे कि शुक्र, बुध, गुरु और चंद्रमा की राशि। तीसरे नंबर पर सप्तम भाव में शुभ ग्रह का स्थित होना अनिवार्य है। शुभ ग्रह की दृष्टि होनी चाहिए या शुभ ग्रह स्थित होना चाहिए, जैसे कि शुक्र, बुध, चंद्रमा व गुरु। चौथे नंबर पर सप्तम का स्वामी केंद्र व त्रिकोण में होना चाहिए, दूसरे या तीसरे व एकादश स्थान में हो तो भी ठीक है। सप्तम भाव का स्वामी शुभ ग्रह के साथ होना चाहिए या शुभ ग्रह से दृष्ट होना चाहिए तो यह भी अच्छा है। सप्तम के कारक शुक्र केंद्र व त्रिकोण में हो या दूसरे, तीसरे या एकादश स्थान में हो तो भी ठीक है।
इसके बाद देखना है चरकारक की स्थिति। पति के चरकारक देवगुरु बृहस्पति हैं, तो यदि पति का विचार करना है तो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति को देखना चाहिए। तो यदि पति का विचार कर रहे हैं तो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति को देखना जरूरी है। देवगुरु बृहस्पति केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, शुभ ग्रहों के साथ में हो। इसके बाद लग्नेश और सप्तमेश का संबंध अच्छा होना चाहिए। लग्नेश और सप्तमेश, लग्नेश से सप्तमेश केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, तीसरे या ग्यारहवें हो तो भी ठीक। लग्नेश व सप्तमेश उच्च राशि के हों, मित्र राशि के हों, स्वराशि के हों तो ये भी ठीक है। इसके बाद लग्नेश व सप्तमेश की स्थिति नवांश में भी ठीक होनी चाहिए, जैसे कि लग्नेश व सप्तमेश नवांश में केंद्र व त्रिकोण में हो, शुभ ग्रह की राशि में हो, शुभ ग्रह से युक्त या दृष्ट हो एवं स्वराशि, उच्च राशि व मित्र राशि के होने चाहिए तो ये भी ठीक है। लग्नेश व सप्तमेश का संबंध नवांश में भी अच्छा होना चाहिए, केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, तीसरे हो या ग्यारहवें हो तो भी ठीक। अब यदि यह सभी योग आपकी पत्रिका में विद्यमान हैं तो आपका दाम्पत्य जीवन 100% सुखद और मधुर होगा। हमने आपको टोटल 12 पॉइंट्स बताए हैं। अब इनमें से जितने पॉइंट्स आपकी पत्रिका में मिलेंगे उतने ही आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे, उतनी ही बेस्ट आपकी मैरिड लाइफ होगी। यानी यदि इसके हाफ पॉइंट छः पॉइंट मिलते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपका, आपकी मैरिड लाइफ 50% अच्छी होगी। इसी तरह से पॉइंट टू पॉइंट आप समझ सकते हैं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में और जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से योग बनते हैं तो मैरिड लाइफ अच्छी नहीं होती है, दाम्पत्य जीवन में परेशानियां होती हैं। तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार, जय श्री सीताराम।